नमस्कार दोस्तों, पिछली क्लास हमने चक्रवृद्धि ब्याज की ली थी और बेसिक से बेसिक जानकारी और चक्रवृद्धि ब्याज को सरल करने के आसान आसान मेथड बताए थे। दो मेथड बताए थे जिसमें से आपको मैंने बताया था कि जो आपको बेस्ट लगे वो मेथड आप अपना सकते हो। अब आज चक्रवृद्धि ब्याज की आगे क्लास स्टार्ट करते हैं और आगे जो एग्ज़ाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण सवाल है, बार बार एग्ज़ाम के अंदर पूछे जाते हैं, उन सवालों को हमें सरल करेंगे। और उम्मीद करता हूं कि आप इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और अच्छी तरीके से इस क्लास को समझेंगे। तो आज चक्रवृद्धि ब्याज CompoundInterest की दूसरी क्लास है और जिस बच्चा, जो बच्चा आज दूसरी क्लास देख रहा है तो उससे मैं रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि एक बार आप पिछली क्लास को ज़रूर देखें, क्योंकि आप पिछली क्लास को देखे बिना आप इस क्लास को नहीं समझ सकते। उम्मीद करूंगा इस क्लास में भी अच्छी तरीके से समझाऊं, लेकिन एक बार इस क्लास को देखने से पहले पीछे की क्लास ज़रूर देखें, ठीक है। तो स्टार्ट कर रहा हूं मैं इस क्लास को, ज़्यादा से ज़्यादा आगे शेयर कर दीजिए आप। स्टार्ट कर रहा हूं, देखिए देखिए मूलधन है हमारे पास है कितने रुपए, छः हज़ार रुपये, और दर है दस प्रतिशत और समय है डेढ़ वर्ष और सीआई है ज्ञात करना है, ठीक है। तो पिछली कक्षा के अंदर मैंने बताया था कि किस प्रकार इस सवाल को सरल करना है, दो तरीके बताए थे। अब मुझे जो तरीका बेस्ट लगा मैं दोनों तरीकों से इस सवाल को हल करूंगा। एक किसी सवाल को पहले तरीके से कर दूंगा, किसी सवाल को दूसरे तरीके से सरल कर दूंगा, ठीक है। तो देखो क्या करना है कि एक तरीका वापस दोबारा रिवाइज कर देता हूं कि पहला मेथड मैंने बताया था कि 6000 को जैसे मान लो 10% निकाल लिया, जैसे दर को समझना है पहले, दर कितने प्रतिशत है, 10%, तो दस बट्टा सौ यानी एक बट्टा दस। इसका मतलब ये हुआ कि मूलधन दस रुपये और एक रुपये क्या है, ब्याज। मूलधन है दस रुपये है और एक रुपये क्या है, ब्याज, ठीक है। और जैसे मान लो मूलधन और अमाउंट इस प्रकार लिखेंगे, दस मूलधन और एक रुपया ब्याज का जोड़कर कितना रुपये हुआ, ग्यारह रुपये, ठीक है। तो अब क्या करना है कि समय यदि दो वर्ष दे रखा है तो दो बार लिख देंगे, तीन वर्ष दे रखा है तो तीन बार लिख देंगे। ये मैंने पिछले क्लास के अंदर बताया था। लेकिन इसके अंदर क्या दे रखा है कि जो समय है वो डेढ़ वर्ष है।
कितने वर्ष है? डेढ़ वर्ष। तो डेढ़ वर्ष यदि समय है, डेढ़ वर्ष का मतलब एक वर्ष पूरे के लिए दर रहेगी और आधे वर्ष के लिए आधी दर रहेगी। कितनी दर रहेगी? आधी दर रहेगी। ठीक है, जैसे डेढ़ वर्ष का समय दे रखा है तो डेढ़ वर्ष के लिए एक वर्ष के लिए तो पूरी दर रहेगी और आधे वर्ष के लिए आधी दर रहेगी। समझा पा रहा हूं? देखो कि पाँच प्रतिशत, जैसे मान लो दस प्रतिशत दर है तो एक वर्ष के लिए तो दस प्रतिशत पूरी रहेगी, दस और ग्यारह रहेगा। ठीक है, तो आधे वर्ष के लिए दर कितने प्रतिशत हो जाएगी? पाँच प्रतिशत। इसको भी इस तरीके से सरल करो। देखो पाँच बटा बीस, नहीं सॉरी पाँच बटा सौ, तो एक बटा बीस, मतलब बीस रुपये मूलधन और एक रुपया ब्याज। देखो बीस रुपये मूलधन होगा, एक रुपया ब्याज, मतलब मिश्रधन कितने रुपए हुआ? इक्कीस रुपये हुआ। मल्टीप्लाई करेंगे, बीस इंटू दस दो सौ, इक्कीस इंटू ग्यारह कितना हुआ? इक्कीस एक और इक्कीस को एक से किया दो सौ इकतीस, कितने रुपए हुआ? दो सौ इकतीस। अब दो सौ रुपये तो क्या है? मूलधन है। दो सौ इकतीस रुपये क्या है? मिश्रधन है। यह तो क्या है? मिश्रधन है और दो सौ रुपये मूलधन है। तो क्या करेंगे, दो सौ रुपये यदि मूलधन है, हमने दो सौ रुपये निकाला और पर्सन के अंदर जो मूलधन है वो मूलधन कितने है? छह हजार रुपये, मतलब दो सौ की वैल्यू कितनी है? छह हजार। तो एक की वैल्यू छह हजार बटा दो सौ इंटू, निकालना क्या है? चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। तो चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है तो चक्रवृद्धि ब्याज कितने रुपए जुड़ा है इसके अंदर? सॉरी, चक्रवृद्धि ब्याज कितने रुपए जुड़ा है? इकतीस रुपए। कितने रुपए? इकतीस रुपए। ठीक है, तो इकतीस से गुणा कर देंगे और यदि हमें मिश्रधन पूछ रहा है तो दो सौ इकतीस से गुणा कर देंगे। ठीक है, तो इकतीस से गुणा कर देंगे, दो से दो कैंसिल, कितनी बार? तीस बार, तीस को इकतीस से गुणा किया नौ सौ तीस रुपये क्या निकलेगा इसका आंसर निकल कर आएगा। नौ सौ तीस रुपये इसका आंसर निकल कर आएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो। अब इस सवाल के अंदर क्या है कि साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज दोनों में, दोनों ही दे रखा है।
साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज दोनों दे रखा है। देखो प्रश्न क्या है कि अठारह सौ रुपये की राशि दस प्रतिशत दर से उधार दी जाती है। अठारह सौ रुपये की राशि दस प्रतिशत की दर से उधार दी जाती है तो बताओ सीआई व एसआई मतलब CompoundInterest और सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है, का दो वर्षों का अंतर कितना होगा। तो एसआई ज्ञात करने के लिए आपको वो फॉर्मूला याद होगा, मूलधन गुणा समय गुणा दर बटा सौ, ठीक है। तो मूलधन कितना, आठ हजार रुपये, सॉरी अठारह सौ रुपये, और इंटू दर दस और समय दो वर्ष बटा सौ, और मल्टीप्लाई किया बीस, बीस को अठारह से कितना हुआ, तीन सौ साठ रुपये क्या निकल कर आया, साधारण ब्याज निकल कर आया दो वर्षों का, ठीक है। दो वर्षों का साधारण ब्याज निकल कर आ रहा है तीन सौ साठ रुपये। और अब हमें क्या करना है कि चक्रवृद्धि ब्याज भी निकालना है, चक्रवृद्धि ब्याज और इन दोनों का अंतर निकालना है साधारण ब्याज का, ठीक है। तो चक्रवृद्धि ब्याज निकालेंगे, चक्रवृद्धि ब्याज किस प्रकार निकालेंगे, देखो चक्रवृद्धि ब्याज किस प्रकार निकालेंगे, देखो चक्रवृद्धि ब्याज निकालने के लिए क्या करेंगे कि दर दे रखी है हमें कितने प्रतिशत, दस प्रतिशत। अभी आपको बताया था, अब बार बार बताने की जैसे जरूरत नहीं है। एक बटा दस तो दस और ग्यारह, एक ब्याज का जुड़ेगा तो मिश्रधन कितने रुपए होगा, ग्यारह रुपये होगा, ठीक है। तो दूसरे वर्ष के लिए भी दस, दो वर्ष का दे रखा है दस और ग्यारह, ये कितना हुआ सौ, और ये कितना हुआ एक सौ इक्कीस। कितने रुपए है ब्याज, इक्कीस रुपए, तो इक्कीस की वैल्यू निकालनी है। सौ क्या है मूलधन, मूलधन कितना है छः अठारह सौ रुपये, तो सौ की वैल्यू कितनी है अठारह सौ, तो एक की वैल्यू कितनी होगी एक बट्टा अठारह सौ, अठारह सौ बट्टा सौ इंटू हमें वैल्यू निकालनी है किसकी, इक्कीस की। दो से दो कैंसिल, इक्कीस को किससे गुणा करेंगे अठारह से, तो गुणा कर दिया देखो अठारह, अठारह दून छत्तीस, छत्तीस और एक सैंतीस, कितने हुआ तीन सौ अठहत्तर रुपये निकल कर आया क्या चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इन दोनों का अंतर निकालना है। अब इन दोनों का यदि हमें अंतर निकालना है तो क्या करेंगे कि दोनों का घटा देंगे, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज। तो तीन सौ अठहत्तर में से तीन सौ साठ घटाया कितना बचा अठारह रुपये, तीन सौ साठ माइनस सॉरी तीन सौ अठहत्तर माइनस तीन सौ साठ कितने रुपए निकल कर आया, अठारह रुपये निकल कर आया। तो इसका कौन सा आंसर करेक्ट होगा, डी आंसर है करेक्ट होगा। उम्मीद करता हूं कि आप इस सवाल को बहुत ही अच्छी से समझे होंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और बार-बार परीक्षा में पूछे भी जा रहे हैं।
अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। देखो अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन ये है कि किसी धन का दो वर्षों का साधारण ब्याज चार सौ रुपये है। किसी धन का दो वर्षों का साधारण ब्याज चार सौ रुपये है। आप इस सवाल को अच्छे तरीके से समझना। देखो चक्रवृद्धि ब्याज एकदम इजी प्रश्नावली है, कुछ बच्चे इसको हार्ड तरीके से ले रहे हैं, कुछ बच्चे इसको बहुत ही मतलब डिफिकल्ट तरीके से समझ रहे हैं कि साधारण ब्याज इजी है या चक्रवृद्धि ब्याज हार्ड है। तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि चक्रवृद्धि ब्याज बहुत ही इजी क्लास है। आप इस क्लास को शेयर करो कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुँचे और आसान तरीकों से इन सवालों को हल करें। ठीक है, एकदम इजी तरीके से ये सवाल हल हो रहे हैं। Exam में आसान से आपको मतलब याद रहेगा कि हमने इस क्लास के अंदर इस सवाल को इस तरीके से सरल किया था। बहुत ही इजी तरीके से इन सवालों को सरल करेंगे आप, लेकिन एक बार आपको पिछली क्लास जरूर देखनी होगी, उसको ध्यान से समझना होगा। ठीक है, तो देखो किसी धन का दो वर्षों का साधारण ब्याज चार सौ रुपये है तथा दो वर्षों का सीआई, सीआई का मतलब चक्रवृद्धि ब्याज कितने रुपए है, चार सौ बारह रुपये है। तो क्या बताओ, आर प्रतिशत बताओ, मतलब दर प्रतिशत है पता नहीं है। देखो अब हमने बताया कि प्रत्येक वर्ष साधारण ब्याज समान रहता है। ठीक है, ये लो एस आई, पहले वर्ष के लिए भी दो सौ रुपये और दूसरे वर्ष के लिए भी दो सौ रुपये। कि पर दो वर्षों का साधारण ब्याज चार सौ रुपये दो वर्षों का है, तो एक वर्ष का कितना रुपये हुआ, दो सौ रुपये हुआ। प्रत्येक वर्ष साधारण ब्याज समान रहता है, दो सौ, दो सौ। अब मैंने कक्षा के अंदर प्रथम क्लास के अंदर बताया था, CompoundInterest की जो पिछली क्लास थी उसके अंदर बताया था कि यहां पर और नोट कर देता हूं, सीआई चक्रवृद्धि ब्याज व साधारण ब्याज प्रथम वर्ष में, प्रथम वर्ष में, प्रथम वर्ष में समान रहता है। ठीक है, तो पहले वर्ष का साधारण ब्याज दो सौ रुपये है तो चक्रवृद्धि ब्याज भी दो सौ रुपये ही होगा। कितने रुपए होगा, दो सौ रुपये ही होगा। तो देखो सीआई भी पहले वर्ष के लिए कितने रुपए होगा, दो सौ रुपये होगा। ठीक है, अब क्या कह रहा है कि चक्रवृद्धि ब्याज चार सौ बारह रुपये है दो वर्षों के लिए, तो पहले वर्ष के लिए दो सौ रुपये हो गया, तो अगले वर्ष के लिए कितना रुपये बचा, दो सौ बारह रुपये। कितने रुपए, दो सौ बारह रुपए। तो कितने रुपए जुड़ रहे हैं? बारह रुपए जुड़ रहे हैं। कितने रुपए जुड़ रहे हैं? बारह रुपए जुड़ रहे हैं। किस पर जुड़ रहे हैं? दो सौ पर जुड़ रहे हैं। किस पर जुड़ रहे हैं? ये दो सौ दो सौ तो चाहे तीन वर्ष हो, चार वर्ष हो, सभी के लिए रहेगा, लेकिन आगे जो ब्याज है उस पर ब्याज जुड़ता जाएगा। ठीक है, तो इस 200 पर कितने रुपए जुड़ रहे हैं? बारह रुपए जुड़ रहे हैं। तो देखो 200 पर बारह रुपए जुड़ रहे हैं इंटू सौ, दर प्रतिशत ज्ञात करना है तो कैंसिल। ये लो आपका आंसर कितना निकल कर आया? छह प्रतिशत आपका करेक्ट आंसर होगा। छह प्रतिशत आपका करेक्ट आंसर होगा। ध्यान से समझना एक बार सवाल को कि प्रथम वर्ष का साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज समान रहता है। ठीक है, प्रथम वर्ष का साधारण ब्याज दो सौ रुपये है तो चक्रवृद्धि ब्याज भी दो सौ रुपये ही होगा। देखो प्रथम वर्ष का साधारण ब्याज दो सौ रुपये, ये तो आगे तो सब जगह समान रहता है साधारण ब्याज, तो चक्रवृद्धि ब्याज भी कितने रुपए होगा? दो सौ रुपये होगा। अब प्रश्न में हमें दे रखा है कि टोटल चक्रवृद्धि ब्याज चार सौ बारह रुपये है, तो दो सौ तो पहले वर्ष का हो गया, तो दूसरे वर्ष के लिए कितना बचा? दो सौ बारह रुपये बचे। ठीक है, तो दो सौ बारह रुपये बचे तो कितने रुपए प्लस हो रहे? बारह रुपये प्लस हो रहे इसके अंदर। कितने रुपए? बारह रुपये प्लस हो रहे हैं। ठीक है, तो किस पर हो रहे हैं? दो सौ पर। दो सौ पर बारह रुपये ब्याज लग रहा है, तो दो सौ पर बारह इंटू सौ कितने प्रतिशत निकल कर आया? छह प्रतिशत। सी ऑप्शन इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला सवाल देखिए, ये देखिए सेम पिछला सवाल है, पिछला सवाल है, आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में बताना इसका सरल करके। देखो इस सवाल को कि किसी धनराशि का दो वर्ष में साधारण ब्याज पंद्रह हजार रुपये है, दो वर्ष में साधारण ब्याज पंद्रह हजार रुपये, किसी धनराशि का दो वर्ष में साधारण ब्याज पंद्रह हजार रुपये है। ठीक है, अब क्या है कि सीआईबी दो वर्ष का कितना है? पंद्रह हजार नौ सौ रुपये है। ठीक है, पंद्रह हजार नौ सौ रुपये है। तो अभी मैंने बताया कि एस आई पंद्रह हजार रुपये है और दो वर्षों की बात कर रहा है तो प्रत्येक वर्ष में समान है, मतलब पंद्रह हजार का आधा आधा कर दीजिए, साढ़े सात हजार और साढ़े सात हजार। ठीक है, तो पहले वर्ष के लिए भी साढ़े सात हजार, दूसरे वर्ष के लिए भी साढ़े सात हजार।
अब बात पिछले सवाल में भी बताई थी कि प्रथम वर्ष का साधारण ब्याज और प्रथम वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज दोनों समान रहता है। दोनों क्या रहता है? समान रहता है, ठीक है। तो प्रथम वर्ष का जो ब्याज होगा वो भी, सॉरी चक्रवृद्धि ब्याज होगा वो भी कितना होगा? सात हजार पांच सौ रुपये होगा, ठीक है। दूसरे वर्ष के लिए भी होगा, लेकिन दूसरे वर्ष में कितने रुपए ज्यादा हो रहे? पंद्रह हजार नौ सौ हो रहे, मतलब नौ सौ रुपये ज्यादा जुड़ रहे, नौ सौ रुपये ज्यादा जुड़ रहे। तो वो नौ सौ रुपये किस पर ज्यादा जुड़ रहे हैं? देखो यहाँ पर दो वर्षों का ब्याज कितना है? पंद्रह हजार रुपये, तो साढ़े सात और साढ़े सात रहेगा, ठीक है। और इसमें पहले वर्ष में दोनों का क्या रहता है? समान रहता है, तो साढ़े सात साधारण ब्याज और साढ़े सात भी चक्रवृद्धि ब्याज रहेगा। अब क्या कह रहा है कि इसके अंदर देखिए आप नौ सौ रुपये ज्यादा हो रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर नौ सौ रुपये ज्यादा होंगे, वो किस पर हो रहे हैं ज्यादा? साढ़े सात हजार पर हो रहे ज्यादा, ठीक है। जैसे देखो पिछले सवाल के अंदर है किया था कि 200 से 212 हो रहे हैं, मतलब 12 रुपये अधिक हो रहे हैं, किस पर हो रहे हैं? 200 पर अधिक हो रहे हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार इस सवाल के अंदर हो रहा है कि 900 रुपये अधिक हो रहा है, ठीक है, वो किस पर हो रहा है? साढ़े सात हजार पर हो रहा है, ठीक है। तो साढ़े सात हजार पर नौ सौ बट्टा सात हजार पाँच सौ, और हमें क्या ज्ञात करनी है? दर ज्ञात करनी है। कैंसिल, ठीक है, आगे इसको कैंसिल करेंगे पंद्रह से पाँच, पाँच से साठ कितने बार? बारह बार, बारह प्रतिशत इसका आंसर निकल कर आएगा। करेक्ट आंसर इसका होगा बारह प्रतिशत, ए ऑप्शन करेक्ट। उम्मीद करता हूं कि इन दोनों सवालों को आप अच्छी तरीके से समझे होंगे। Exam में आने वाले क्वेश्चन है और एक बार जरूर इनको सॉल्व करना है इन क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये है कि ब्याज की किसी वार्षिक दर से किसी धनराशि का एक वर्ष, एक वर्ष का साधारण ब्याज है दो सौ साठ रुपये, ठीक है, तथा उसी धनराशि का दो वर्ष का सीआई पांच सौ चालीस पॉइंट अस्सी रुपये है, तो ब्याज की क्या बताओ, दर बताओ। पिछले सवालों से मिलता जुलता सवाल ही है, पिछले सवालों से मिलता जुलता ही सवाल है, सेम ही सवाल है। देखो साधारण ब्याज दे रखा है कि पहले वर्ष का साधारण ब्याज कितना है, दो सौ साठ रुपये है, ठीक है, और उसी धनराशि मतलब वही धनराशि है, वही धनराशि है, तो प्रथम वर्ष का साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज क्या रहेगा, समान रहेगा। ये लो सी आई।
दो सौ साठ रुपये रहेगा, ठीक। अब वो सीआई की बात कितने वर्ष की कर रहा है? दो वर्ष की बात कर रहा है कि सीआई दो वर्षों का है। दो वर्षों का सीआई कितना है? 540.80 है। 540.80 है तो पहले वर्ष के लिए कितना हो गया? 260 रुपये हो गया। तो पीछे कितना बचा दूसरे वर्ष के लिए? दूसरे वर्ष के लिए कितना बचा? देखो 540.80 बट्टा दो सौ, सॉरी, दो सौ साठ माइनस करेंगे, पॉइंट अस्सी, ज़ीरो, आठ और दो, कितना बचा? दो सौ अस्सी पॉइंट अस्सी, दो सौ अस्सी पॉइंट अस्सी, ठीक है, ये लो, दो सौ अस्सी पॉइंट अस्सी रुपये बचा। अब सुनो ध्यान से, एक बार ध्यान से सुनना क्वेश्चन को। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि प्रथम वर्ष कोई धनराशि, उस पर प्रथम वर्ष का जो साधारण ब्याज है वो दो सौ साठ रुपये है, साधारण ब्याज, ठीक है। और उसी धनराशि पर सीआई मतलब चक्रवृद्धि ब्याज है वो 540.80 रुपये है, 540.80 रुपये है। तो क्या ज्ञात करनी है हमें? दर ज्ञात करनी है। तो पहले वर्ष का यदि साधारण ब्याज 260 है तो चक्रवृद्धि ब्याज भी 260 ही होगा। कितना होगा? 260 ही होगा। ये बात दिमाग में फिट रखना कि साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज प्रथम वर्ष का क्या रहता है? समान रहता है, ठीक। तो देखो प्रथम वर्ष का 260 हो गया तो प्रश्न में ये कह रहा है कि दो वर्षों का जो चक्रवृद्धि ब्याज हो रहा है वो 540.80 रुपए हो रहा है, तो पीछे कितने बचे? 280.80 रुपए बचे। वो किस साल के लिए होंगे? दूसरे साल के लिए होंगे। तो दूसरे साल के लिए ब्याज कितना हुआ? 280.80 रुपए हुआ, ठीक है। अब क्या करना है कि देखो यहां पर है 260, यहां पर है 280.80, तो कितने रुपए बढ़ रहे हैं? देखो यहां से यहां तक है कितने रुपए बढ़ रहे हैं? बीस पॉइंट अस्सी रुपए बढ़ रहे हैं। मतलब पहले वर्ष से दूसरे वर्ष में जाने के लिए बीस पॉइंट अस्सी रुपए की क्या हो रही है? वृद्धि हो रही है, मतलब ब्याज जुड़ रहा है, ठीक है। तो वो ब्याज किस पर जुड़ रहा है? 260 पर जुड़ रहा है। किस पर जुड़ रहा है? 260 पर जुड़ रहा है, ठीक है। आपको मैंने बताया था पिछली क्लास में, एक बार फिर से समझा देता हूं कि जैसे मान लो कि मूलधन है हजार रुपए, ठीक है, इस पर 10% दर लग रही है।
कितने प्रतिशत है? दस प्रतिशत दर लग रही है। तो प्रथम वर्ष का जो मूलधन होगा मतलब सॉरी वो ब्याज होगा तो कितना होगा? दस हज़ार का दस प्रतिशत कितने रुपए होगा? सौ सौ रुपये होगा। अब हमें क्या करना है? दूसरे वर्ष के लिए यदि हमें निकालना है चक्रवृद्धि ब्याज तो इस हज़ार पर तो लगेगा ही लगेगा सौ रुपये दूसरे वर्ष के लिए। ठीक है? इसके अलावा किस पर लगेंगे? इस सौ पर भी दस परसेंट का ब्याज लगेगा। तो इस सौ पर दस परसेंट का ब्याज कितना हुआ? दस रुपये हुआ। तो इसमें दो सौ साठ तो है, दो सौ साठ तो ब्याज लगा तो लगा। ठीक है? इसके अलावा बीस पॉइंट अस्सी रुपये एक्स्ट्रा लगे। कारण क्योंकि 260 पर भी क्या लगा है? ब्याज लगा है। ठीक है? तो 260 पर ब्याज कितना लगा? बीस पॉइंट अस्सी रुपये लगा है। तो देखिए 260 पर बीस पॉइंट अस्सी रुपये लगा है और प्रतिशत दर प्रतिशत ज्ञात करनी है तो इंटू सौ। एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल, यहाँ से पॉइंट हटाएँगे और यहाँ पर कितने ज़ीरो? दो ज़ीरो, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो। इसको यहाँ से कैंसिल करेंगे कितनी बार? आठ बार। कितने बार है? आठ बार। तो इसका आंसर निकल कर आएगा आठ प्रतिशत। कितने प्रतिशत है? आठ प्रतिशत। ऑप्शन ए क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद करता हूँ इस सवाल को आप बहुत बढ़िया तरीके से समझे होंगे। पीछे आपको दो तीन सवाल भी इस तरीके के बता दिए है। अब अगला सवाल देखिए। अगला सवाल देखिए। काफ़ी बड़ा सवाल है, लेकिन एकदम इजी सवाल रहेगा। आपको मैं इस सवाल को एकदम बेसिक से बेसिक तरीके मतलब इजी से इजी शॉर्टकट रूप में बताऊँगा। देखो किस प्रकार करेंगे इस सवाल को <clears throat> कि एक व्यक्ति चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से उधार लेता है, ठीक है। एक व्यक्ति चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से उधार लेता है और ब्याज वर्ष के अंत में लौटाता है, ठीक है। और वह व्यक्ति इस धनराशि को छह प्रतिशत वार्षिक सीआई मतलब चक्रवृद्धि ब्याज की दर से, जबकि ब्याज अर्धवार्षिक संयोजित है, उधार देता है। ध्यान से समझना, उधार देता है, आगे उधार देता है। ध्यान से समझना इस सवाल को कि एक व्यक्ति चार प्रतिशत की दर से पैसा ला रहा है किसी से, ठीक है, और आगे किसी को दे रहा है, आगे किसी को पैसा दे रहा है, पैसा दे रहा है तो वो छह प्रतिशत पर दे रहा है, लेकिन उस पर जो ब्याज की दर लगा रहा है वो अर्धवार्षिक लगा रहा है। क्या लगा रहा है? अर्धवार्षिक लगा रहा है। ये देखो, सबसे मोस्ट बात यहां पर आती है, क्या लगा रहा है? अर्धवार्षिक लगा रहा है। तो ब्याज वर्ष के अंत में लेता है, मतलब एक वर्ष के अंत में लेता है। तो इस प्रकार प्रति वर्ष 104.50 रुपये का क्या प्राप्त होता है? लाभ प्राप्त होता है। तो उधार ली गई धनराशि बताइए। एक सेकेंड मैं बता देना चाहता हूं, इस सवाल को ध्यान से समझना कि अर्धवार्षिक की बात हो रही है, अर्धवार्षिक की बात हो रही है, ठीक है। अर्धवार्षिक का मतलब ये हुआ कि एक वर्ष के अंदर दो बार ब्याज लग रहा है, आधा आधा लग रहा है, ठीक है। जैसे मान लो आठ प्रतिशत है तो दर आधी आधी चार प्रतिशत और चार प्रतिशत। अर्धवार्षिक है तो आधी आधी दर लग रही है, चार प्रतिशत और चार प्रतिशत। यदि छह प्रतिशत है तो कितने? तीन और तीन लग रही है, ठीक है। तो अब करना क्या है, किस प्रकार इस सवाल को सरल करना है, देखिए। तो दर आधी हो रही है अर्धवार्षिक के अंदर, दर आधी आधी हो रही है, ठीक है। अब करना क्या है कि देखो कि चार प्रतिशत जो दर लग रही है, कितने प्रतिशत है? चार प्रतिशत दर लग रही है प्रथम वर्ष के लिए, तो चार पर कितने प्रतिशत है? चार प्रतिशत निकालेंगे। कितने प्रतिशत निकालेंगे? चार पर तो चार प्रतिशत तो लगेगी ही लगेगी, ठीक है। अब इस पर भी कितने प्रतिशत है? चार प्रतिशत, तो चार का चार प्रतिशत निकालेंगे तो कितना आएगा? चार चौक सोलह, सोलह बटा सौ मतलब जीरो पॉइंट सोलह। अगले वर्ष के लिए कितनी होगी? कितनी होगी? चार पॉइंट सोलह। पूरे वर्ष की बात कर रहा हूं मैं। देखो ध्यान से समझना इस बात को कि जैसे मान लो आठ प्रतिशत दर है और वो भी क्या हो रही है? अर्धवार्षिक हो रही है, तो दर चार प्रतिशत, ठीक है, और उसके बाद में भी चार प्रतिशत। अब बात किसकी हो रही है? चक्रवृद्धि ब्याज की हो रही है। मान लो पहले वर्ष के अंदर, जैसे दो वर्ष इसके अंदर वर्ष नहीं है, छह छह माह के अंदर दो बार ब्याज लग रहा है। कितनी बार है? दो बार ब्याज लग रहा है। तो पहले छह माह के लिए कितने प्रतिशत लगी? चार प्रतिशत लगी। दूसरे छह माह के लिए भी कितने प्रतिशत लगेगी? चार प्रतिशत लगेगी, लेकिन उसके अंदर जो ब्याज आएगा छह माह के अंदर है, वो उस ब्याज पर भी चार परसेंट ब्याज लगेगा। कितना परसेंट लगेगा? चार परसेंट लगेगा। तो इस चार पर भी चार परसेंट निकालेंगे तो कितना हुआ? जीरो पॉइंट सोलह। जीरो पॉइंट सोलह। जैसे देखो बताऊं कि जैसे मान लो छह प्रतिशत दर है।
कितने प्रतिशत दर है? छह प्रतिशत दर है। तो आधी आधी दर हुई तीन प्रतिशत और तीन प्रतिशत दर हुई। ठीक है, तीन प्रतिशत और तीन प्रतिशत दर हुई। अब क्या है कि पहले छह माह के लिए तो तीन प्रतिशत ही लगेगी, तीन प्रतिशत ही लगेगी। ठीक है, अब क्या है कि दूसरा छह माह के लिए भी कितने प्रतिशत लगेगी? तीन प्रतिशत लगेगी। लेकिन जो पहले छह माह के अंदर तीन प्रतिशत लगी थी उसके अंदर कुछ ब्याज निकल कर आया था, तो उस पर भी कितनी परसेंट लगेगी? तीन प्रतिशत लगेगी, क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज के अंदर पहले वर्ष का ब्याज दूसरे वर्ष के अंदर जुड़ता है। ठीक है, तो देखो जैसे मान लो कि सौ रुपये है, कितने रुपए हैं? सौ रुपये है। ठीक है, तो सौ रुपये पर अर्धवार्षिक दर लगाएँगे, तीन तीन परसेंट छह परसेंट की दर से लगाएँगे, तो पहले छह माह के लिए कितने प्रतिशत लगेगी? तीन प्रतिशत। तो निकल कर आएगा कितने रुपए? तीन रुपए निकल कर आएगी। ठीक है, अब दूसरे छह माह के लिए भी सौ पर कितने प्रतिशत लगेगी? तीन प्रतिशत लगेगी, तीन प्रतिशत लगेगी, तो अभी कितना आएगा? तीन ही आएगा। ठीक है, अब क्या कराएगा, पहले वर्ष के अंदर है, पहले छह माह के अंदर जो ब्याज निकल कर आया था तीन रुपये, उस तीन रुपये पर भी तीन परसेंट ब्याज लगेगा दूसरे दूसरे छह माह के अंदर, क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज के अंदर ब्याज के अंदर ब्याज आगे वो ब्याज जुड़ता जाता है। ठीक है, तो तीन का तीन परसेंट कितना हुआ? जीरो पॉइंट जीरो नौ। तो मतलब एक पूरे वर्ष के लिए कितना आया? तीन तीन छः और जीरो पॉइंट नौ, छः पॉइंट छः पॉइंट जीरो नौ, छः पॉइंट जीरो नौ निकल कर आता है। ठीक है, तो अब क्या करना है, जैसे एक बार देखो इस प्रकार अर्धवार्षिक दे रखी है, तो देखो यदि चार प्रतिशत दर है, कितने प्रतिशत दर है? चार प्रतिशत दर है। ठीक है, तो क्या करना है देखो बता रहा हूं, जैसे मान लो चार प्रतिशत दर है तो क्या रहेगा, चार का चार और इसका डबल करना है, वर्ग करना है। ठीक है, तो कितना होगा, चार पॉइंट चार पॉइंट सोलह रहेगा। ठीक है, यदि दर छः प्रतिशत है, इसका आधा करके वर्ग करना है। ठीक है, तो दर छः प्रतिशत है तो छः का छः रहेगा और छः का आधा तीन तीन का वर्ग कितना हुआ? नौ। तो यहाँ पर लिखेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नौ, क्योंकि दो डिजिट में लिखेंगे संख्या, ठीक है? और जैसे दर दे दी पाँच प्रतिशत दे दी तो अर्धवार्षिक में किस प्रकार रहेगा? देखो पाँच प्रतिशत, पाँच और सॉरी जैसे पच्चीस आ जाएगा, ठीक है? जैसे मान लो दे दी मैंने आठ प्रतिशत दर दे दी, आठ प्रतिशत दर के लिए कितना रहेगा? जैसे दे दी आठ और आधा रहेगा चार, आठ पॉइंट ठीक है? तो अब देखो इस सवाल को किस प्रकार सरल करेंगे? इस सवाल को इस प्रकार सरल करेंगे कि एक व्यक्ति चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से उधार लेता है और ब्याज वर्ष के अंत में लौटाता है, वह व्यक्ति इस धनराशि को छह प्रतिशत वार्षिक सीआई की दर से, जबकि ब्याज क्या है, अर्धवार्षिक संयोजित है तो उधार देता है तो वर्ष के अंत में उसे कितना होता है। ठीक है, देखो आगे कितने प्रतिशत पर ले रहा है, चार प्रतिशत पर तो ले रहा है और दे कितने प्रतिशत पर रहा है, छह प्रतिशत पर दे रहा है। ठीक है, अब इस पर क्या कर रहा है, अर्धवार्षिक संयोजित है। ठीक है, अर्धवार्षिक है तो छह को दो टुकड़ों में तोड़ेंगे, तीन और तीन, तीन और तीन तोड़ेंगे। ठीक है, तो पहले छह माह के लिए तीन और दूसरे छह माह ले दूसरे छह माह के लिए भी तीन, लेकिन दूसरे छह माह के अंदर ये तीन रुपए ऐड होंगे तो कितना हुआ, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नौ। तो टोटल जो ब्याज निकल कर आ रहा है छह तो ये हुआ और ज़ीरो तीन तीन छह और ज़ीरो पॉइंट नौ, छह पॉइंट ज़ीरो नौ कितना निकल कर आ रहा है, छह पॉइंट ज़ीरो नौ। कितना निकल कर आ रहा है, छह पॉइंट ज़ीरो नौ ब्याज निकल कर आ रहा है। देखो दोबारा समझा रहा हूं, ध्यान से समझना कि एक व्यक्ति चार प्रतिशत पर पैसे लेकर आ रहा है, ठीक है, और आगे किसी दोस्त को दे रहा है, वो छह प्रतिशत पर दे रहा है। ठीक है, अब छह प्रतिशत पर दे रहा है, उसमें कंडीशन ये शर्त ये रखी है कि जो ब्याज है, दर है, वो अर्धवार्षिक है, मतलब आधी आधी लगेगी दर। कितनी लगेगी, आधी आधी लगेगी। तो छह का आधा आधा कितना हुआ, तीन और तीन। ठीक है, तो पहले छह माह के लिए भी ब्याज कितने रुपए, तीन रुपए लगेगा, और दूसरे छह माह के लिए भी कितने रुपए लगेगा, तीन रुपए लगेगा। लेकिन दूसरे छह माह के अंदर एक विशेष बात यह ध्यान रखनी होगी कि इस तीन पर भी ब्याज लगेगा तीन परसेंट। कितना परसेंट है, तीन परसेंट है। तो तीन का तीन परसेंट निकाल कर आया, कितना आया, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नौ रुपये भी क्या लगेगा, ब्याज लगेगा। जैसे उदाहरण देकर दे रहा हूं, देखो मैं कि सौ रुपये मान लो राशि है, सौ रुपये क्या है, राशि है। अब क्या कर रहे हैं कि इस पर छह प्रतिशत अर्धवार्षिक दर है, कितनी है, अर्धवार्षिक दर, तो तीन तीन परसेंट दर लग रही है। पहले छह माह के लिए भी तीन परसेंट लगेगी और दूसरे छह माह के लिए भी कितने परसेंट लगेगी, देखो ध्यान से समझना।
दूसरे छह माह के लिए भी कितने प्रतिशत लगेगी? तीन प्रतिशत लगेगी। ध्यान समझना कि सौ रुपये राशि है, सौ रुपये राशि है और छह प्रतिशत अर्धवार्षिक दर है, ठीक है। तो अर्धवार्षिक दर है तो छह माह के लिए भी तीन प्रतिशत और अगले छह माह के लिए भी तीन प्रतिशत रहेगी, ठीक है। अब क्या करेंगे, पहले सौ रुपये पर ब्याज लगेगा तीन प्रतिशत, सौ रुपये पर तीन प्रतिशत ब्याज लगेगा, ठीक है। तो सौ रुपये पर तीन प्रतिशत ब्याज लगा, कितने रुपए निकल कर आया? तीन रुपये निकल कर आया, ठीक है। अब दूसरे छह माह के लिए जाएँगे तो यदि साधारण ब्याज होता तो सौ रुपये ही रहता, लेकिन दूसरे छह माह के लिए जाएँगे तो ये ब्याज भी इसके अंदर जुड़ जाएगा। चक्रवृद्धि ब्याज का मतलब यही है कि ब्याज आगे जुड़ता जाता है। तो सौ रुपये ये हुआ और तीन रुपये ये हुआ, कितने रुपये हुआ? एक सौ तीन रुपये हुआ, ठीक है। तो एक सौ तीन रुपये हुआ तो सौ रुपये पर तो ब्याज वही रहेगा तीन रुपये, ठीक है। और इस तीन रुपये पर ब्याज कितने रुपये रहेगा? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नौ रुपये इस पर क्या रहेगा? ब्याज रहेगा। तो ये एक वर्ष के अंदर ब्याज आता है तीन तीन छः और पॉइंट ज़ीरो नौ, छः पॉइंट ज़ीरो नौ रुपये ब्याज निकल कर आता है, ठीक है। तो छः पॉइंट ज़ीरो नौ ब्याज निकल कर आता है तो लाभ कितने का हो रहा है? देखो चार परसेंट पर ले रहा है और छः पॉइंट ज़ीरो नौ वापिस से दे रहा है, तो ब्याज लाभ कितने का हो रहा है? दो पॉइंट ज़ीरो नौ का लाभ हो रहा है। कितने का लाभ हो रहा है? दो पॉइंट ज़ीरो नौ का लाभ हो रहा है, ठीक है। तो दो पॉइंट ज़ीरो नौ का लाभ हमें हो रहा है, पर्सन में लाभ कितने का हो रहा है? एक सौ चार पॉइंट पचास। तो दो पॉइंट ज़ीरो नौ की वैल्यू कितनी है? एक सौ चार पॉइंट पचास, फाइव ज़ीरो। तो एक की वैल्यू एक सौ चार पॉइंट पचास बटा two point zero nine into हमें वैल्यू किसकी निकालनी है? सौ की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो पॉइंट हटाया, दो ज़ीरो दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल, ठीक है। या ऐसे करेंगे कि नीचे से पॉइंट हटाएँगे तो भी ऊपर भी कितने ज़ीरो, नीचे दो ऊपर पॉइंट है तो पॉइंट से पॉइंट के क्या हो जाएँगे? कैंसिल हो जाएँगे। पॉइंट से पॉइंट क्या हो जाएँगे? कैंसिल। ये इससे कैंसिल होगा कितनी बार? पचास बार, और पचास को सौ से मल्टीप्लाई किया कितना आया? पाँच हज़ार आंसर निकल कर आएगा इसका आंसर। कितना आंसर होगा? पाँच हज़ार इसका आंसर होगा। कितना आंसर होगा? पाँच हज़ार। एक बार इसको फिर से समझना इस सवाल को, देखो एक बार फिर से समझना इस सवाल को।
एकदम इजीली सवाल है। देखो, चार परसेंट पर ले रहा है। अब ध्यान से समझना, चार परसेंट पर ले रहा है और छह परसेंट पर दे रहा है, ठीक है? तो अर्धवार्षिक दर है तो दर कितनी होगी? तीन और तीन होगी। पहले छह माह के लिए भी तीन और दूसरे छह माह के लिए भी तीन रहेगी, ठीक है? तो तीन सौ रुपये राशि मान ली। तो सौ रुपये पर तीन परसेंट यदि लगाएँगे तो कितने रुपए आएगा? तीन रुपये आएगा। तो दूसरे वर्ष के लिए ब्याज निकालेंगे तो दूसरे वर्ष के लिए ब्याज भी कितना रहेगा? तीन रहेगा। लेकिन तीन पर भी ब्याज और लगेगा क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज के अंदर ब्याज जुड़ता जाता है। तीन पर तीन परसेंट लगा कितना हुआ? ज़ीरो पॉइंट नौ रुपये। तो ब्याज कितने रुपये जुड़ रहा है? कितना आ रहा है? छह पॉइंट ज़ीरो नौ। ठीक है? और ले कितने पर आ रहा है? चार परसेंट पर ले रहा है। ठीक है, चार परसेंट पर ले रहा है। तो चार और छह पॉइंट ज़ीरो नौ के अंदर स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि दो पॉइंट ज़ीरो नौ का क्या हो रहा है? लाभ हो रहा है। दो पॉइंट ज़ीरो नौ का क्या हो रहा है? लाभ हो रहा है। ठीक है तो दो पॉइंट ज़ीरो नौ का लाभ हो रहा है तो पर्सन के अंदर लाभ कितने का हो रहा है? एक सौ चार पॉइंट दो पॉइंट ज़ीरो नौ का लाभ हो रहा है। पर्सन के अंदर लाभ हो रहा है एक सौ चार पॉइंट पचास। ठीक है तो एक की वैल्यू होगी एक सौ चार पॉइंट पचास बट्टा दो सौ दो पॉइंट ज़ीरो नाइन इंटू सौ। पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, ये इससे कैंसिल होगा कितनी बार? पचास बार, और पचास को सौ से मल्टीप्लाई किया कितना आया? पाँच हज़ार इसका आंसर निकल कर कौन सा ऑप्शन सही होगा? सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, ध्यान समझना, जो दर है उसको आधा आधा करेंगे और जो पहली दर है उस पर क्या लगेगा? और भी ब्याज लगेगा। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल देखिए, कोई राशि कोई राशि चार वर्ष में दुगुनी हो जाती है, ठीक है, तो बताओ वह कितने वर्ष में सोलह गुनी हो जाएगी? कितने वर्ष में सोलह गुनी हो जाएगी? तो एकदम इजी तरीके से इस सवाल को सरल करना है। किस प्रकार सरल करना है देखो, पहले चार वर्ष में, चार वर्ष में दुगुनी हो रही है, ठीक है, तो कितने वर्ष में, कितने वर्ष में सोलह गुनी हो जाएगी? कितने वर्ष में सोलह गुनी हो जाएगी? तो क्या करेंगे, सबसे पहले इसको घात के रूप में लिख लो। दो को घात के रूप में लिखेंगे, दो की घात एक की वैल्यू कितनी होती है? दो ही होती है। ठीक है, आसान तरीके से इस सवाल को सरल करेंगे। और सोलह को किस प्रकार लिखेंगे? दो की घात है चार, दो को चार बार गुणा करेंगे, दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो, तो कितना आएगा? सोलह आएगा। ठीक है, तो अब क्या करना है कि चार वर्ष में दुगुनी हो रही है तो दो की घात एक लिख देंगे, और कितने वर्ष में सोलह गुनी हो रही है तो सोलह गुनी हो रही है तो सोलह को लिख देंगे दो की पावर है चार। सबसे पहले इस प्रकार का यदि कोई सवाल आए तो उसको घात के रूप में नोट करना है।
किसके रूप में नोट करना है? घात के रूप में नोट करना है। देखो, कोई राशि चार वर्ष में दो गुनी हो जाती है तो बताओ कितने वर्ष में वे सोलह गुनी हो जाएगी। ठीक है, तो कितने वर्ष में सोलह गुनी हो जाएगी? तो सबसे पहले इसका मैं शॉर्टकट ट्रिक बता देता हूं। देखो, दूसरी घात बटा पहली घात, पहली घात इंटू टी वन, यानी पहला समय, दूसरी घात बटा पहली घात इंटू टी वन। देखो दूसरी घात कितनी है? दूसरी घात कितनी है? चार। पहली घात कितनी है? एक। और समय कितना है पहला? चार वर्ष। चार को चार से मल्टीप्लाई किया कितना आएगा? सोलह वर्ष। कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? बी ऑप्शन है करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। कोई राशि सीआई की वार्षिक दर से दो वर्ष में तीन गुना हो रही है। ठीक है, पिछले सवाल का तरीका वही रहेगा, दो वर्ष में तीन गुना हो रही है। ठीक है, तो तीन गुना को किस प्रकार लिखेंगे? तीन की पावर है एक। ठीक है, तो वह कितने वर्ष में नौ गुनी हो जाएगी? कितने वर्ष में नौ गुनी हो जाएगी? कितने वर्ष में नौ गुनी हो जाएगी? तो नौ गुनी, तो नौ को किस प्रकार लिख सकते हैं? तीन की पावर है दो, तीन की पावर है दो लिख सकते हैं। ठीक है, अब क्या करेंगे? बताया था दूसरी घात ऊपर रहेगी, दूसरी घात बट्टा पहली घात इंटू पहले वर्ष का समय, पहले वर्ष का समय कितना है? दो, दो को दो से किया कितना आंसर निकल कर आएगा? चार वर्ष करेक्ट आंसर होगा। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर निकल कर आएगा। ठीक है, अगला सवाल देखिए, अच्छा क्वेश्चन है। सीआई की किसी प्रतिशत वार्षिक दर से कोई धनराशि दो वर्षों में, कोई धनराशि दो वर्षों में स्वयं की, दो वर्षों में स्वयं की चार गुनी, दो वर्षों में स्वयं की किस प्रतिशत वार्षिक दर से कोई धनराशि दो वर्षों में स्वयं की चार गुनी हो जाती है। ठीक है, कितनी गुना हो रही है? चार गुना हो रही है। तो चार गुना यदि राशि हो रही है, जैसे मान लो राशि एक रुपये है तो राशि हो कितनी रही है? चार रुपये राशि हो रही है। तो ये तो है मूलधन, ठीक है, और ये क्या है? मिश्रधन।
क्या है? मिश्र धन है। ठीक है, तो अब देखो, तो हमें ज्ञात क्या करनी है? दर ज्ञात करनी है। क्या ज्ञात करनी है? दर ज्ञात करनी है। तो देखो, ये तो है मूलधन और ये है मिश्र धन। कोई राशि किसी धनराशि से दो वर्षों में, कितने वर्षों में, यहां से नोट करना, अभी पिछले क्लास के अंदर बताया था कि दो वर्ष, दो वर्ष दे रखा है तो वर्गमूल निकालना है, तीन वर्ष दे रखा है तो घनमूल निकालना है। ठीक है, तो देखो किस प्रतिशत से हो रही है, तो दो वर्ष देखो, एक का वर्गमूल है एक और चार का वर्गमूल है दो, मतलब राशि एक है और हो कितनी रही है? दो हो रही है एक वर्ष के अंदर। तो इस पर ब्याज कितने रुपए ऐड हो रहा है? एक रुपये ऐड हो रहा है। ठीक है, तो एक पर एक रुपये ब्याज ऐड हो रहा है, तो दर प्रतिशत निकालनी है, तो इंटू सौ, तो कितना निकल कर आएगा? सौ प्रतिशत दर होगी। कितने प्रतिशत दर होगी? सौ प्रतिशत दर होगी। कैसे कि कि स्वयं की चार गुनी हो रही है, तो स्वयं की चार गुनी, स्वयं एक मान ली तो राशि हो कितनी रही है? चार गुनी हो रही है। कितने वर्षों में? दो वर्षों में हो रही है। तो एक वर्ष में एक की राशि कितनी होगी? दो होगी। क्यों? या यदि यहाँ पर तीन दे, तीन वर्ष दे रखा होता तो यहाँ पर घनमूल निकालते, और दो वर्ष दे रखा होता तो हम क्या निकालते? वर्गमूल निकालते। ठीक है, तो यहाँ पर वर्गमूल एक का वर्गमूल एक और चार का वर्गमूल दो। ठीक है, तो एक से कितनी बढ़ रही है? दो हो रही है। पहले वर्ष का निकालेंगे तो एक रुपये क्या जुड़ रहा है इसके अंदर? ब्याज जुड़ रहा है, तो किस पर जुड़ रहा है? एक पर जुड़ रहा है, इंटू सौ, तो कितने प्रतिशत आएगी? सौ प्रतिशत आएगी। इस प्रकार के सवाल हमने पिछली कक्षाओं के पिछली कक्षा के अंदर भी किया था, पिछली कक्षा के अंदर भी किया था। देखो पिछली कक्षा के अंदर हमने सवाल किया था, पिछली कक्षा के अंदर ये देखिए, ये नहीं है, इससे पीछे क्वेश्चन है। ये देखिए कि तीन वर्ष दे रखा है, देखो तीन वर्ष दे रखा है, इसको कैंसिल किया तो कितना आया? ये तो मूलधन दे रखा है, ये मिश्र धन दे रखा है, ये तो आया दो सौ सोलह और ये कितना आया तीन सौ तैयलीस। तो तीन वर्ष दे रखा है तो तीन वर्ष के अंदर क्या निकालेंगे हम? घनमूल निकालेंगे। क्या निकालेंगे? घनमूल। तो दो सौ सोलह का घनमूल कितना हुआ? छह और तीन सौ तैयलीस का घनमूल कितना हुआ? सात हुआ। ठीक है, और यदि यहाँ पर दो वर्ष होता तो क्या निकलता? वर्गमूल, जिस प्रकार वो सवाल बताया है, तो छह और सात कितने की वृद्धि हो रही है? एक की वृद्धि हो रही है। किस पर? छह पर। तो छह पर एक की वृद्धि हो रही है इंटू सौ, तो पचास बटा तीन दर निकल कर आई कितनी? सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत। इसी प्रकार ये सवाल है, देखिए, देखो इसी प्रकार ये सवाल है, सुनो ध्यान से कि चार गुनी हो रही है तो एक और चार हो रही है, कितने वर्षों में? दो वर्षों में हो रही है तो दो वर्षों में इसका वर्गमूल निकालेंगे, एक का वर्गमूल एक और चार का वर्गमूल दो, कितनी बढ़ रही है? एक रुपये राशि बढ़ रही है, एक पर एक परसेंट बढ़ रही है, तो इंटू प्रतिशत निकालना है तो सौ से मल्टीप्लाई कितने प्रतिशत निकल कर आया? सौ प्रतिशत निकल कर आएगा। ठीक है, तो ये चक्रवृद्धि ब्याज की दूसरी क्लास रही है। इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। उम्मीद करता हूँ कि इस क्लास को आप बहुत ही अच्छी तरीके से समझे होंगे। ठीक है, और अगली तीसरी क्लास के अंदर आपके लिए मैं अच्छे अच्छे क्वेश्चन और लेकर आ रहा हूँ चक्रवृद्धि ब्याज की। तो आपसे मैं ये निवेदन करना चाहता हूँ कि आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, अगली क्लास फिर कल रहेगी। धन्यवाद।